Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। इसके साथ ही यदि आप इस वीडियो की pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप telegram join कर सकते हैं और वहाँ पर सभी pdf आपको एक साथ मिल जाएंगी। और इसके साथ ही यदि ये सेकेंड वीडियो है कंप्यूटर का, यदि आप कंप्यूटर का फर्स्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन इनपुट या आउटपुट युक्त नहीं है? आपका ऑप्शन है स्पीकर, प्लाटर, मॉनिटर। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number D, L U. L U मतलब अर्थमेटिकल एंड लॉजिकल यूनिट। ये एक प्रकार का हार्डवेयर है और ये इनपुट या आउटपुट युक्त नहीं है। अगर हम एल यू की बात करें तो एक गणितीय, गणितीय जो भी कार्य होते हैं कंप्यूटर के, वो एल यू के द्वारा किए जाते हैं और ये सी पी यू का मेन पार्ट माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच डी एम आई पोर्ट का विस्तारित रूप है, यानी कि एच डी एम आई पोर्ट का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो आपके ऑप्शन है high definition multimedia interface, high definition memory interface, high definition memory interchange, high definition markup interface. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि high definition multimedia interface H D M I का फुल फॉर्म है। और अगर हम, अगर हम H D M I cable की बात करें तो H D M I cable में सारे सिग्नल डिजिटल फॉर्मेट में एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस तक भेजे जाते हैं और इसका फ़ायदा यह होता है कि इसको किसी भी साइड कन्वर्ट करने के लिए कन्वर्टर का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टी सी पी आई पी का विस्तारित रूप है, यानी कि टी सी पी आई पी का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो आपके ऑप्शन है transmission control protocol, internet protocol, transmission control protocol, internet protocol, transmission commission protocol, internet protocol, transfer control protocol, internet permission. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि transmission control protocol, internet protocol.
और अगर हम टी सी पी I P की बात करें तो T C P I P internet में उपलब्ध एक प्रोटोकॉल है जिनके जरिए इंटरनेट नेटवर्क या अन्य इंटरनेट डिवाइस के मध्य सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य है, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या कार्य हैं। आपके ऑप्शन है मेमोरी मैनेजमेंट, प्रक्रिया मैनेजमेंट, फाइल मैनेजमेंट, उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम के जो कार्य हैं वो मेमोरी मैनेजमेंट है, प्रक्रिया मैनेजमेंट है और फाइल मैनेजमेंट है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार कोड रीडर है इनपुट युक्त, आउटपुट युक्त, प्रसंस्करण युक्त, भंडारण युक्त। तो आपको बताना है कि बार कोड रीडर क्या है। तो ये जो आप इमेज, फर्स्ट इमेज यहाँ पे देख रहे हैं, ये बार कोड है और ये जो आपको इंस्ट्रूमेंट दिख रहा है ये बार कोड रीडर है, जिसकी हेल्प से बार कोड को रीड किया जाता है। तो आपको बताना है कि बार कोड रीडर किस प्रकार के युक्त है, इनपुट युक्त है या आउटपुट युक्त है या प्रसंस्करण युक्त है या फिर भंडारण युक्त है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, इनपुट युक्त, यानी कि बार कोड रीडर एक इनपुट युक्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेन ड्राइव इस्तेमाल की जाती है भंडारण हेतु, गणना हेतु, बिजली बैकअप हेतु, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि पेन ड्राइव्स किसके क्षेत्र में इस्तेमाल की जाती हैं। तो इसमें आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, भंडारण हेतु, यानी कि डाटा स्टोरेज के लिए पेन ड्राइव का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टिम बर्नर्स ली द्वारा दी गई अवधारणा है, यानी कि टिम बर्नर्स ली द्वारा किसकी खोज की गई है। तो आपके ऑप्शन है डब्ल्यू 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 यानी कि world wide web, H T M L यानी कि hyper text markup language, semantic web, option D है उपरोक्त सभी। तो आपको बताना है कि टिम बर्नर्स ली द्वारा किसकी खोज की गई है। तो इसमें से आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय सुपर कंप्यूटर का उदाहरण है। आपके ऑप्शन है परम 8000, मीरा, तियान्हे टू, टाइटन। तो आपको बताना है कि भारतीय सुपर कंप्यूटर का उदाहरण कौन सा है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, परम 8000। ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये परम 8000 सुपर कंप्यूटर की इमेज है। और अगर हम मीरा की बात करें तो मीरा संयुक्त राज्य अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है। और अगर हम तियान्हे टू की बात करें तो तियान्हे टू चीन का सुपर कंप्यूटर है। और अगर हम टाइटन की बात करें तो टाइटन भी संयुक्त राज्य अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साटा का विस्तारित रूप है serial advancement technology, simple advance technology attachment, serial advance technology attachment, serial alternative technology attachment. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है option number C, serial advance technology attachment. और अगर हम साटा की बात करें यानी कि सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट की बात करें तो यह एक प्रकार का इंटरफेस है जो बड़े पैमाने पर स्टोरेज डिवाइस को कंप्यूटर के मदरबोर्ड से कनेक्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है और यह बहुत बड़े पैमाने पर स्टोरेज से डाटा को नियंत्रित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मॉडेम का विस्तार विस्तार है यानी कि मॉडेम का फुल फॉर्म क्या है? आपके ऑप्शन है modulation demodulation, modulation deactivation, modulation decomposition, modulation disintegration. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number A, modulation demodulation, यानी कि मॉडेम का विस्तारित रूप है मॉडुलेशन डीमॉडुलेशन। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये मॉडेम है। और अगर हम मॉडेम की बात करें तो मॉडेम एक प्रकार का उपकरण या प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को डेटा को संचालित करने में सक्षम बनाता है। उदाहरण के लिए आपका जो टेलीफोन लाइन या केबल लाइन होती है वो मॉडेम के अंतर्गत ही कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम आई सी आर का विस्तार है magnetic ink character recognition, magnetic insect character recognition, magnetic input character recognition, magnetic innovation character recognition. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है option number A, magnetic ink character recognition. ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये एम आई सी आर है, यानी कि मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन एम एस ऑफिस का वैध संस्करण नहीं है? आपके ऑप्शन है M S Office ninety seven, M S Office two thousand three, M S Office two thousand five, M S Office two thousand seven. तो इसमें से बताना है कि एम एस ऑफिस का वैध संस्करण कौन सा नहीं, यानी कि कौन सा वर्जन इसमें जो है वो एम एस ऑफिस का नहीं है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number C, M S Office दो हज़ार पाँच एम एस ऑफिस का वर्जन नहीं है, बाकी तीनों एम एस ऑफिस के वर्जन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच टी एम एल का विस्तार है। एच टी एम एल का आपको फुल फॉर्म बताना है। आपके ऑप्शन है hyper text markup language, hyper text management language, hyper textual management language, hyper transaction markup language. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number A, hyper text markup language. और अगर हम एच टी एम एल की बात करें तो एच टी एम एल एक कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग भाषा है जो कि अगर हम दूसरी भाषाओं की बात करें जैसे सी और सी प्लस प्लस और जावा के मुकाबले में काफ़ी सरल होती है और इसका इस्तेमाल वेबसाइट डिज़ाइन में किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक कोडिंग संरचना जिसमें अक्षर एक समानांतर सलाखों यानी कि पैरेलल बार्स की श्रृंखला में प्रतिनिधित्व करते हैं क्या कहलाता है? बारकोड, मेन्यू बार, संख्यात्मक बार, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, बारकोड। ये बारकोड जो है एक कोडिंग संरचना होती है जिसमें अक्षर एक समानांतर सलाखों की श्रृंखला में रहते हैं, इसे बारकोड कहते हैं। अगर हम बारकोड के खोज की बात करें तो बारकोड के खोज का श्रेय या इसे बनाने का श्रेय नॉर्मन जोसेफ वुडलैंड को जाता है, जिन्होंने इसकी खोज की थी। और इसके रीड के, करने के लिए यानी कि इसके पढ़ने के लिए बारकोड रीडर का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम एस वर्ड 2007 की फाइलों के लिए फाइलों के नाम का एक्सटेंशन होता है, यानी कि एम एस वर्ड 2007 का जो वर्जन है उसमें फाइलों के एक्सटेंशन के लिए कौन सा शब्द यूज किया जाता है? तो आपके option dot G I F, dot T X T, dot doc X, dot E X E. तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है option number C, dot D O C X. तो एम एस वर्ड 2007 की फाइलों के एक्सटेंशन के लिए dot D O C X use किया जाता है। सो फ्रेंड्स, ये था आज का कंप्यूटर का वीडियो। अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप पहले का वीडियो देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप इस वीडियो की pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर वहाँ पर आप telegram join कर सकते हैं और टेलीग्राम पर सभी pdf आप एक साथ प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिए। और इसके साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए कि आगे आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। Thank you.